पंचम से कितना परिचित हो पाए और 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 आज भी gulzar साहब की शख्सियत में पंचम कितना दिखते हैं आपको?
बहुत। और मुझे लगता है कि इसमें कोई दो राय नहीं है कि gulzar साहब के गानों का जो मामला है, सेवेंटीज़ से उठ के जो आया है, एक बंदनी का मामला है, मुसाफिर का है, आशीर्वाद का है, वसंत देसाई हैं, सब लोग हैं, गुड्डी है।
हम्म।
लेकिन जब पंचम का प्रवेश होता है, परिचय, आंधी और सब, किनारा, मासूम और तमाम और फिल्में, दूसरे फिल्मकारों की फिल्में, तो एक डियो बनता है RD Burman gulzar.
हम्म हम्म।
ये बिल्कुल वैसा ही मतलब एक समीकरण है जिस तरह से शैलेंद्र और शंकर जयकिशन है, हसरत जयपुरी और शंकर जयकिशन है, शकील बदायूनी और नौशाद है, मजरूह सुल्तानपुरी और RD Burman है।
शंकर जयकिशन। हम्म हम्म हम्म।
बिल्कुल वो कॉम्बिनेशन बनता है, मित्रों की तरह, भाइयों की तरह। तमाम सारी कॉम्प्लेक्स नज़मों को, जिनका कोई मीटर नहीं है, जिनकी कोई बहर नहीं है, जो अखबार की न्यूज़ की तरह है जो वो कहते हैं, वो शुरू होती है, उनमें रिदम पैटर्न को लोकेट करना।
हम्म हम्म हम्म।
और ये भूलना नहीं चाहिए कि जब RD Burman म्यूज़िक कर रहे हैं और gulzar साहब का वो जो शिखर का वर्ष है, सन इकहत्तर से अस्सी तक का जो मामला है, उधर एनालॉग पैटर्न का म्यूज़िक होता था, डिजिटल म्यूज़िक नहीं था, डिजिटल साउंड नहीं था।
हम्म हम्म।
तो ट्रेडिशनल साउंड सिस्टम में जा कर के ट्रेडिशनल ऑर्केस्ट्रेशन के साथ गानों को फिल्माए जाने और उनको रिकॉर्ड करने की प्रविधि में बहुत मॉडर्न काम, बहुत वेस्टर्न काम with the sensibility of Indian touch ये हासिल है gulzar का। बीती ना बिताई रहना, बिरहा की जाई रहना में जो बात है परिचय में, या धन्नों की आँखों में है <laughs> रात का सुरमा और चांद का चुम्मा, ये आप देख लें।
क्या बात। हाँ।
या बिल्कुल तुझसे नाराज़ नहीं ज़िंदगी, हैरान हूँ मैं आ जाए, किनारा का तो गाना ही अमर है, नाम गुम जाएगा।
हम्म हम्म।
तो मुझे लगता है कि ये दोस्ती का मामला है। उन दोनों के मित्रताओं के दो बेस्ट एल्बम इजाज़त और लिबास आप देखते ही हैं, एक लता जी का पूरा एल्बम है, एक आशा जी का पूरा एल्बम है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि RD Burman भी अपनी सेंसिबिलिटी वहाँ से लेके आते हो, बंगाल स्कूल ऑफ थॉट से, जहाँ RD Burman है, जहाँ पे रास बिहारी मुखर्जी एवेन्यू में वो मेलोडी दुकान है, वो अली अकबर खां विलायत खां के साथ बैठे उठे हैं, क्लासिकल म्यूज़िक समझा है, पिता के लिए ऑर्केस्ट्रेशन का काम किया है, गाइड जैसी फिल्म में, तमाम सारी फिल्मों में उन्होंने साथ दिया है। तो वो पहले से कढ़े हुए हैं। वो एक स्कूल ऑफ थॉट से आते हैं जहाँ RD Burman की छत्र छाया है। gulzar वहाँ से आते हैं जहाँ बिमल रॉय हैं, बिमल रॉय के यहाँ RD Burman काम करते हैं।
हम्म।
तो दो बड़े स्कूल ऑफ थॉट के जब यंगर जनरेशन के लोग मिलते हैं तो किसी एक पॉइंट पे वो एक बड़ा धमाका होता है, जिसका एक बहुत सुंदर आ, मामला है उनके काम में।
मित्रवत बहुत अच्छे हैं दोनों, उन पे पोर्ट्रेट लिखा है gulzar साहब ने, बहुत सारे नॉन फिल्म एल्बम है, दिल पड़ोसी है उनका, आशा जी का, और तो क्या खूबसूरत बात है, बहुत सारे जिक्र हैं।
हम्म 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 हम्म।
एक बहुत मज़ेदार वाक़या है कि gulzar साहब बताते हैं कि जब वो कोई धुन बताते थे तो अच्छा बनाता हूँ, और गुल्लू कहते थे उनको, पंचम को, gulzar साहब को।
हम्म हम्म।
तो एक दिन क्या हुआ कि बॉम्बे में उनको धुन सूझ गई और ये लोग गाड़ी से जा रहे थे और दोनों गाड़ियाँ अगल बगल थीं और बीच में एक गाड़ी फंसी हुई थी किसी स्ट्रेंजर की। इन्होंने शीशा उतारा पंचम ने और कहा तू अपना शीशा उतारो, मुझे उधर उस साइड gulzar से बात करनी है। उनका शीशा उतरवाया गया। अब वो वहाँ पे, अब लाइट लाइट ओपन हो चुकी है, वो ताल दे के बीट देख के उसको गाना सुना रहे हैं, gulzar उस पर कोई कोई इम्प्रोवाइजेशन बता रहे हैं और बीच वाला फंसा है, ओके तू हटता नहीं। तो gulzar साहब कहते हैं कि वो ऐसे पागल दीवाने आदमी थे कि वो मतलब सड़क चलते उनका स्टूडियो बन जाता था और ये लोग उसको एंजॉय करते थे। और कभी भी, और ये एक बात gulzar साहब ने बहुत सुंदर कही है, बहुत मार्मिक की, जब भी कोई कॉम्प्लेक्स ट्यून बनाते थे जो पॉपुलर जॉनर से, क्योंकि ये भी देखना है gulzar जिस समय फिल्में बना रहे हैं उस समय कैसे लोग फिल्में बना रहे हैं, कैसे पॉपुलर लोग मनमोहन देसाई, रमेश सिप्पी, यश चोपड़ा की फिल्में आ रही हैं।
हम्म।
और जब आर डी म्यूज़िक दे रहे हैं उस एरा में तो कौन लोग दे रहे हैं, कल्याण जी आनंद जी दे रहे हैं, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल दे रहे हैं, बप्पी लाहरी दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
उसके बीच में अपना एक क्लासिसिज्म नोटिस करा के रखा।
काम नोटिस हो, बिल्कुल।
तो जब भी कोई कॉम्प्लेक्स धुन बनाते थे तो हमेशा इस बात का ध्यान रखते थे, कहते थे कि ये धुन तो पक्का gulzar की फिल्म में ही इस्तेमाल होगी। मतलब ये आश्वस्त रहते थे कि ये वो ले लेगा।